कहते हैं कि कानून के हाथ लंबे होते हैं, अगर पुलिस थान ले तो गुनहगार को पाताल से भी ढूनकर जेल की सलागों के पीछे पहुंचा सकती है कुछ ऐसा ही मामला राजस्थान पुलिस से जुड़ा हुआ सामने आया है एक पॉइंट पच्चिस लाथ हुपए के इनामी हिस्टिशीटर राकेश यादव को राजस्थान पुलिस दो हजार किलोमेटर दूर से पकड़ दर लाई है आलंकि वह आरोपी अब जैपुर के अस्पिताल में जिंदगी और मौत के वीच जूर रहा है खास बात ये है कि आरोपी राकेश यादव पुलिस से बचने के लिए बाईक से अतंप पहुचा था और वहाँ पर राजस्थान में अपनी गैंग चलाने लगा था पुलिस कमिशनर बीजिस जॉर्ज जॉसफ ने बताया कि गिरप्तान आरोपी राकेश यादव श्रेमादपूर नीम का थाना रहने वाला था आरोपी ने जुएलेस नवीन सोनी द्वारा रंगदारी के करोड़ रुपए ही नहीं देने पर 30 जुलाई 2023 को अपने गुर्गेश से उसके फ्लैट पर पैर में गोली मार कर जान ले और हमला करवाया था आरोपी खिलाफ, हत्या, हत्या का प्रयास, रंगदारी और फाइलिंग जैसे संगीन आरोपी के करीब 23 प्रकरंग दर्ज है आरोपी खिलाफ और कोलगादा में तीन सार से फरादी काट रहा था, असम से चला रहा था अपनी गैंग हिस्टरशीटर पिछले डेड़ साल से असम के डीबरुगट में अपनी गैंग चला रहा था पुलिस का चैन चीनने वाला यहां बदमाश असम में चैन से रहा था, वहें इंटरनेट कॉलिंग के जरिये व्यापालियों को धंका कर रुपए बसूलता था जैपर पुलिस के टीम पिछले एक महिने से बदमाश राकिशादव को ट्रेस कर रही थी पुलिस टीम को पतासदा की आरोपी डिब्रुगड असम में फराली काट रहा है इस पर पुलिस टीम को मंगल डोई डिब्रुगड असम भेजा गया टीम ने डो किलोमेटर का पिछा कर उसे दबोश लिया रंगडारी से मचा रखा था आतंग एडिशनल पुलिस कमिशनर के राश विश्णोई ने बताया कि आरोपी राकेश ने राज़स्थान में रंगडारी का आतंग पैला रखा था रोजाना, नेट कॉलिंग, इस्पूक इस्प्रिंग, कॉलिंग, अलग-अलग ऑनलाइन, प्लेटपॉर्म, वर्टसक, इंस्टेग्राम, स्नैप्चैट का उप्योग कर आमजन कूप करोड़ रुपे की रंगडारी देने के लिए कहता था ऐसा नहीं करने पर अपने गैंग की गुलगुस से मौत के घाट उतरवाने की धम की दिता था पैसे नहीं देने वाले लोगों पर आरोपी जान लेवा हमला करवा रहा था